जर्मन शहर क्रेफिल्ड में कीट विज्यानी संग के सदस्य 30 साल से डाटा जमा कर रहे हैं, जो बताता है कि कीडों की संख्या में कितना बड़ा बदलावाया है। कीडों को पकड़ने का काम हर दिन और 24 घंटे चलता रहता है। हर दो हफ्ते बाद इन कीटों को निकाला जाता है। एक बोतल में कई हजार प्रजातियों के कीड़े जमा हो जाते हैं फिर कीड़ों को लैब में ले जाकर अलग किया जाता है इस काम में विशेसग्यता की जरुवत होती है कीट संग के हर सदसे के पास अपनी विशेसग्यता है फिर टीम में तै होता है कि कौन सा कीट किस प्रजाती का है इस संग की इस थापना सौ साल पहले हुई तब से यह कीटों को जमा कर रहा है वे अलग-अलग प्रजातियों को दर्ज करते हैं और उनमें आये बदलावों पर भी नज़र रखते हैं 1980 के दशक के आखिर में इन रिसर्चरों को आईडिया आया कि कीटों की विवित्ता ही नहीं बलकि उनके वजन का भी पता लगाया जाए कीटों को अलग-अलग करने से पहले वे उनका वजन तोलते हैं इसके लिए खास नियमों का ध्यान रखते हैं ताकि सुनिश्चित किया जा सके कि हर एक नमूने का वजन एक जैसी परिस्थितियों में लिया गया है हर काम बिलकुल पहले जैसे करना होगा ये बहुत ज़रूरी है मुझे समय नोट करना है मातरा नोट करनी है वरना परिणाम गलत होंगे इस से मापों की एक श्रिंखला तयार होती है जिसमें बीते 30 साल में पकड़े गए उड़ने वाले कीटों का वजन दर्ज है इस दरान क्रेफिल्ड के रिसर्चरों को एक बड़ा बदलाव दिखाई दिया पहले भी उन्हें इसके बारे में संदेह था उन्होंने क्रेफिल्ड के पास एक ट्रैप लगाया 24 साल पहले भी उन्होंने यहां ट्रैप लगाया था 1989 में उन्हें 1117 ग्राम कीट मिले थे जबकि 2013 में उनके हाथ सिर्फ 257 ग्राम कीट आये यानि 77 प्रतिशत कम इतना बड़ा बदलाव कीट विज्ञानियों ने कीटों के बारे में जानकारी जुटाना जारी रखा 1989 से 2016 के बीच 63 अलग-अलग जगों से उन्होंने कीट जमा किये 27 सालों में 1503 बोतल नमूने जमा किये साल दर साल कीटों के वजन में उतार चढ़ाव आया है लेकिन धीरे-धीरे इनमें कमी ही आ रही है हर साल औसतन 5 प्रतिशत की कमी मतलब बीते सालों में हमने बहुत कुछ खोया है अगर आप 1989 से 2016 तक के 27 साल के परिणामों को देखें तो हमें लग-बग 76 प्रतिशत की कमी दिखाई पड़ती है लेकिन इतनी कमी की रिपोर्ट ने संसनी फैला दी कर दो